A uniform rope of length L, mass M1 hangs vertically from a rigid support, a block of mass M2 is attached to the free end of the rope, a transverse pulse of wavelength lambda 1 is produced at lower end of the rope, the wavelength of the pulse when it reaches the top of the rope is lambda 2, then ratio of lambda 1 and lambda 2, okay, तो देखो यहां पर यहां को दे रहा है, यहां पर एक रोप है, ठीक है, इस रोप का mass क्या दे रहा है, M1 दे रहा है, और दूसरा यहां पर mass लगा रहा है, M2 मास लगा रहा है Tension मानерт तो यहां पर T1 develop हो रहा है, यहां पर T2 develop हो रहा है, Ok, length अपने को given, length अपने को दे रहा L है, तो यहां सबसेरे लगा T1 को क्या बोलेंगे, T1 को अपन बोलेंगे M2 into G and T2 को क्या बोलेंगे, T2 की बात करें तो T2 में दोको एक तो यह M2 तो आई रहा है दूसर M1 भी आ रहा है तो मैं बहुत है तो M1 प्लस M2 इंटू जी यह आपका टेंशन आ गया राइट अब स्पीड की बात करें तो स्पीड का क्या रिख सकते हैं अब अब अपने को वेवलेंद को साब बोला है लेंडा 2 बाइडा 1 बोला है तो लेंडा 2 बाइडा 1 की बात करता हूं तो यह क्या जाएगा मेरा TENSION of 2 divided by TENSION of 1 आ जाएगा गा तो टेंशन of 2 की बात करें तो यह M1 प्लस M2 ाध है और TENSION of 1 कि तना है M2G है तो अपने पास answer आगए werd किया म 1 प्लस M2 divided by M2 कौनसा सही यहां से D yeah से ये अजयर